जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, वैशाख माह के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को अक्षय तृतीया का पर्व मनाया जाता है। ये बहुत ही शुभ दिन होता है। इस दिन किए गए कार्यों में भरपूर सफलता मिलती है। इस दिन हर प्रकार के शुभ काम कर सकते हैं। आपको बता दें कि अक्षय तृतीया को स्वयं सिद्ध मुहूर्त कहा जाता है। इस दिन बिना पंचांग देखे आप कोई भी कार्य कर सकते हैं। मान्यता है कि इस दिन खरीदारी करना बहुत ही शुभ होता है। इस दिन खरीदी गई चीज़ों में बरकत होती है। हालांकि अक्षय तृतीया के दिन क्या खरीदना चाहिए, क्या नहीं खरीदना चाहिए, इसके बारे में बहुत ही कम लोगों को पता होता है। आपको बता दें कि हिंदू धर्मशास्त्रों में इस तिथि का विशेष महत्व बताया गया है। माना जाता है कि इस दिन जो कुछ भी खरीदा जाए वह अक्षय हो जाता है, यानी उसका कभी भी क्षय नहीं होता है। तो आज हम आपको इस वीडियो में यही बताने जा रहे हैं कि अक्षय तृतीया के दिन क्या खरीदना चाहिए और क्या नहीं खरीदना चाहिए। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel world best magic को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, अक्षय तृतीया के दिन सोना चांदी खरीदना बहुत ही शुभ होता है। हालांकि सोना चांदी खरीदना सबका बजट अलाउ नहीं करता है, लेकिन जो लोग सोना या चांदी खरीद सकते हैं तो उन्हें इस दिन सोना या चांदी जरूर खरीदना चाहिए। ऐसा करने से घर में आर्थिक स्थिति सुदृढ़ होती है और माँ लक्ष्मी बेहद ही प्रसन्न होती हैं। और जो लोग इस दिन सोना या चांदी नहीं खरीद सकते तो वह इस दिन अनाज जरूर खरीदें। मान्यता है कि अक्षय तृतीया के दिन अनाज खरीदते हैं तो आपके जीवन में कभी भी अन्न की कमी नहीं होती है। इस दिन मुख्य रूप से दालें खरीदना बेहद ही शुभ होता है। इस दिन दालों के साथ चावल और जौ खरीदना भी शुभ होता है, क्योंकि ये आपके जीवन में सौभाग्य लाते हैं। आपको बता दें कि अक्षय तृतीया का संबंध माँ लक्ष्मी से भी होता है, इसलिए इस दिन यदि आप माता लक्ष्मी की कृपा बनाए रखने के लिए श्री यंत्र की खरीदारी करते हैं तो ये आपके जीवन में समृद्धि लाने में मदद करती है। इस दिन श्री यंत्र की पूजा करने का भी विशेष लाभ है। इसके अलावा अक्षय तृतीया के दिन दक्षिणावर्ती शंख खरीदना भी शुभ होता है और जिनके घर में शंख पहले से है वे अक्षय तृतीया के दिन उसकी पूजा करें। दोस्तों, अक्षय तृतीया के दिन कौड़ी खरीदना भी बेहद ही शुभ होता है।
क्योंकि माँ लक्ष्मी को कौड़ी बेहद ही प्रिय है। अक्षय तृतीया पर कौड़ी को लेकर माँ लक्ष्मी के चरणों में रखें और उसके बाद माँ लक्ष्मी की विधि विधान से पूजा करें। फिर अगले दिन आप इन कौड़ियों को लाल कपड़े में बांधकर अपने धन स्थान या पूजा स्थल पर रख दें। इससे माँ लक्ष्मी बेहद ही प्रसन्न होती हैं। दोस्तों, अक्षय तृतीया पर घड़ा खरीदना बहुत ही शुभ माना जाता है। कहते हैं अक्षय तृतीया पर घड़े में शरबत भरकर दान करना चाहिए। कहते हैं गर्मी के मौसम में अक्षय तृतीया पर शरबत से भरे पात्र का दान करना बेहद ही शुभ होता है। आप चाहें तो पक्षियों और जानवरों के लिए भी कोई मिट्टी का पात्र लाकर उनके लिए पानी पीने का इंतजाम कर सकते हैं। ये भी बेहद पुण्यकारी होता है। दोस्तों, अक्षय तृतीया के दिन पारद की बनी हुई माँ लक्ष्मी की प्रतिमा घर लाना शुभ होता है। इससे घर में धन वैभव की कमी नहीं होती है और माता लक्ष्मी आपके घर में स्थायी वास करती हैं। इसके अलावा अक्षय तृतीया के दिन एकाक्षी नारियल भी घर लाना शुभ होता है। इसे लाल या पीले रंग के कपड़े में बांधकर अपने पूजा स्थल पर रखें। इससे घर में धन का आगमन होता है और आप दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की करते हैं। इसके अलावा अक्षय तृतीया के दिन माँ लक्ष्मी जी के चरण पादुका घर लाएं, चाहे वो सोने के हों या चांदी के हों, जैसा आपका बजट अलाउ करे। दोस्तों, लक्ष्मी जी की चरण पादुका घर लाना बहुत ही शुभ होता है। ये चिन्ह प्रायः चांदी के पत्थर पर माँ लक्ष्मी के दोनों चरण के साथ साथ 24 चिन्ह बने होते हैं, जैसे कमल, मछली, ओम, ध्वज, स्वास्तिक, मंदिर इत्यादि। ये चिन्ह अपने आप में ही संपूर्ण हैं माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए। ये चिन्ह आप अपने मेन गेट, तिजोरी या पूजा स्थल पर लगा सकते हैं। ध्यान रखें कि यह चिन्ह घर के अंदर की ओर आते हुए लगाएं ताकि माँ लक्ष्मी आपके घर में आ सके। इस चिन्ह का पूजन करने से और दर्शन करने से हर प्रकार की समस्याओं से छुटकारा मिलता है और माँ लक्ष्मी की कृपा बरसती है। दोस्तों, एक बात का ध्यान रखें कि आप अक्षय तृतीया की शॉपिंग हमेशा शुभ मुहूर्त में ही करें। इस दिन धातु की वस्तुएं खरीदना बेहद ही शुभ और सौभाग्य को बढ़ाने वाला होता है। इसके अलावा इस दिन वाहन, मकान भी खरीदना शुभ होता है। ये धन संपत्ति से जुड़ा हुआ है। अक्षय तृतीया के दिन इन्हें खरीदने से ये स्थायी बने रहते हैं। दोस्तों, झाड़ू को धन की देवी लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है, इसलिए अक्षय तृतीया के दिन नई झाड़ू खरीदना बेहद ही शुभ होता है। इससे नकारात्मक ऊर्जा घर से बाहर जाती है और घर में सकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश होता है।
कहते हैं जिस घर में साफ सफाई रहती है उस घर में माँ लक्ष्मी स्थायी रूप से निवास करती है। तो इस दिन आप झाड़ू भी अवश्य खरीद सकते हैं। इसके अलावा अक्षय तृतीया के दिन गोमती चक्र खरीदना भी शुभ होता है। आप गोमती चक्र पाँच, सात, ग्यारह, इक्कीस की संख्या में खरीदें। ये विष्णु जी के चक्र का प्रतीक माना जाता है, इसीलिए अक्षय तृतीया के दिन आप गोमती चक्र जरूर लाएं और इसकी पूजा करके अपने तिजोरी में रखें या फिर गले में धारण करें। इसके अलावा अक्षय तृतीया के दिन आप नमक का पैकेट घर ला सकते हैं और इस दिन आप नमक के पैकेट का इस्तेमाल भी करें। दोस्तों, नमक का पैकेट घर लाने से धन की कभी भी कमी नहीं होती और घर में सुख शांति बनी रहती है। इसके अलावा साबुत धनिया भी धन का प्रतीक माना जाता है, इसलिए आप अक्षय तृतीया के दिन साबुत धनिया जरूर घर लाएं और पूजा में इसे अवश्य रखें। इसके बाद इसे किसी गमले में डाल दें। ऐसा करने से घर में धन का आगमन होता है। चलिए अब जानते हैं कि अक्षय तृतीया के दिन कौन-कौन सी वो चीज़ें हैं जो आपको भूल कर भी नहीं खरीदनी चाहिए। दोस्तों, अक्षय तृतीया के दिन कांच का सामान, क्रॉकरी या शीशा या कोई भी कांच का डेकोरेटिव आइटम भूल कर भी ना खरीदें, क्योंकि कांच का संबंध राहु से होता है। इसके अलावा अक्षय तृतीया के दिन अल्युमिनियम का कोई भी बर्तन खरीदना नहीं चाहिए। अल्युमिनियम खरीदना भी इस दिन अशुभ माना जाता है। इस दिन आप कोई भी नुकीली वस्तु जैसे चाकू, कैंची आदि भी ना खरीदें। दोस्तों, अक्षय तृतीया के दिन लोहे से बनी कोई भी चीज़ ना खरीदें। इस दिन लोहे से बनी चीज़ें घर लाना अशुभ माना जाता है। इससे आपकी परेशानियां बढ़ सकती हैं। आप लोहे की कढ़ाई, तवा, चिमटा जैसे बर्तन ना खरीदें और ना ही इस दिन स्टील के बर्तन खरीदना चाहिए, क्योंकि स्टील भी लोहे का ही एक रूप है। दोस्तों, अक्षय तृतीया के दिन प्लास्टिक के बर्तन या प्लास्टिक की भी कोई चीज़ नहीं खरीदनी चाहिए। ऐसा करना भी शुभ नहीं होता है। इसके अलावा अक्षय तृतीया की शॉपिंग करते समय कुछ चीज़ों का ध्यान रखें, जैसे इस दिन शनि से संबंधित वस्तुएं ना खरीदें, जैसे तेल, जूता, छाता या काला कपड़ा या लोहे के बर्तन आदि। ये अशुभ फल देते हैं। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।